रक्षा बंदन भाई वेहन के अटूर्ट प्रेम का पर्व है बहने भाईों की कलाईयों पर राखी बांद कर उनकी सलामती की कामना करती हैं तो भाई बहनों को रक्षा का बचन देते हैं लेकिन कुछ मजबूरियों और दूरियों के चलते कई बार भाई बहनों तक नहीं पहुच पाते बुरहानपुर में भी चार बहनों का इकलोता फौजी भाई राकी पर घर नहीं आ सका तो बहनों ने हाई-टेक तरीका अपनाया वीडियो कॉल पर बॉर्डर पर देश की रक्षा में तैनाथ अपने भाई के साथ रक्षा बंधन का पर्व मनाया दरसल बुरहानपुर के तेजपाल महाजन जम्मू कश्मीर में भारत पाकिस्तान बॉर्डर पर तैनाथ है जवान तेजपाल अपनी चार बहनों का इकलोता भाई है इस बार रक्षा बंधन पर घर आने के लिए उन्हें छुट्टी नहीं मिल पाई इधर बहने राकी मनाने घर पहुँची लेकिन भाई नहीं आ पाया तो बहनों ने वीडियो कॉल कर अपने भाई को ना सिर्फ सांकेतिक रूप से राकी बाधी बलकि मोबाईल पर ही तिलक लगा कर आरती की और मिठाई खिलाई भाई ने हजारो किलो मीटर दूर बॉर्डर से बहनों को भरोसा दिया कि छुट्टी मिलते ही वह जरूर घर आएंगे और सब मिलकर एक बार फिर रक्षा बंधन मनाएंगे जवान तेजपाल की बहन पिंकी महाजन ने बताया हम चार बहने हैं मेरा भाई तेजपाल महाजन निवासी रास्ती पूरा जम्मू कस्मीर की बॉर्डर पर तैनाथ है इस बार रक्षा बंधन पर उन्हें किसी कारण बस छुट्टी नहीं मिल सकी तो हमने ऑनलाइन ही वीडियो कॉलिंग पर रक्षा बंधन मनाने का निर्णे लिया तेजपाल 2013 से फौज में तैनाथ होकर देश की शेवा कर रहे हैं हर साल वे रक्षा बंधन पर बेहनों से राखी बदवाने आते हैं लेकिन इस बार छुट्टी नहीं मिलने के कारण नहीं आ पाएं तेजपाल का चार साल का बेटा भी फौजी की ड्रिस में साथ नजर आया छतरपूर में एक बेहन रक्षा बंधन पर अपने भाई के घर जाना चाहा रही थी लेकिन पती ने सेलरी नहीं मिलने की बात कहकर उसे कुछ दिन बात तीज पर माई के जाने को कहा हमने ओनलाइन राखी परिये और हमारा भाई जम्मू कश्मीर में है अच्छा तो लग रहा है पर साथ में रहते तो बहुत अच्छा लगता अगा कि अग्या